दोस्तों, क्या आपके घर में पाँच साल से छोटे बच्चे हैं और उन्हें खांसी की शिकायत है? तो इस वीडियो को आखिर तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ बच्चों को दी जाने वाली खांसी की दवा जिसका नाम है Ambrodil S. दोस्तों, ये एक टाइप का सिरप है, तो इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। वीडियो के आखिर तक मेरे साथ बने रहिएगा।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाकर Power Of knowledge के नए वीडियोस को सबसे पहले पाइए।
तो दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं कि इसके अंदर कंपोजिशन क्या-क्या दिया गया है। तो दोस्तों, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ टॉप पर लिखा हुआ है, इसमें है एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड और साल्बुटामोल। दोस्तों, ये कॉम्बिनेशन सिरप है और ये खांसी में दिया जाने वाला सिरप है और इसको बहुत ही ज़्यादा बच्चों को रिकमेंड किया जाता है। जो पाँच साल से छोटे बच्चे हैं, ये उन लोगों को, उन बच्चों को दिया जाता है। तो दोस्तों, इसका लेने का तरीका क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ और क्या-क्या प्रिकॉशन आपको लेना है लेने से पहले वो भी बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि आपको यूज़ करने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है। तो दोस्तों, ये जो है इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसर्न करे बिना इसको यूज़ ना करें। जैसे ही आपको आपके डॉक्टर रिकमेंड करे, दिन में जितनी बार भी वो लेना है वो वैसे आपके डॉक्टर जैसा रिकमेंड करे उसके मुताबिक आपको इसको यूज़ करना है। और दोस्तों, इसको आपको कूल प्लेस यानी थोड़ी सी ठंडी जगह पर रखना है और डार्क प्लेस यानी रोशनी के कांटेक्ट में ना आए, सनलाइट के कांटेक्ट में ना आए। यहाँ पर लिखा हुआ है keep in cool and dark place. तो इन बातों का ध्यान रखिए और बच्चों से इसे दूर रखिए। यूज़ करने से पहले दोस्तों इसको अच्छे से शेक भी कर लीजिए। और दोस्तों इसको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। दिन में दोस्तों इसको तीन टाइम आप ले सकते हैं, आपके बच्चों को दे सकते हैं। दिन में तीन बार पाँच एम एल तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। दिन में तीन बार पाँच पाँच एम एल करके आप यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। साइड इफ़ेक्ट्स में दोस्तों हो सकता है कि आपके बच्चों को अगर एलर्जिक रिएक्शन होते हैं तो स्किन रैशेज़ वगैरह हो सकते हैं। और ये भी हो सकता है कि पेट में दुखना भी हो सकता है, मरोड़ हो सकता है, उल्टी वगैरह की भी शिकायत हो सकती है दोस्तों। और ये भी हो सकता है दोस्तों कि आपके जो बच्चे का जो है स्टमक जो है वो अपसेट हो जाए, जुलाब वगैरह भी हो सकता है। चलिए दोस्तों, आप देखते हैं कि इसकी जो एक्सपायरी है वो क्या कितनी है। तो इसकी एक्सपायरी दोस्तों 2022 तक है और इसकी जो प्राइस है वो है ट्वेंटी फाइव रुपीज़। तो दोस्तों ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, और बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को भी दबा देना। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। अपना ध्यान रखिएगा, अपने बच्चों का ध्यान रखिएगा। Thank you, bye bye.